Hello everyone, welcome to Apex Overseas Education. Myself Shubham Yadav, I am a medical student in Far Eastern Federal University. अपने आज के इस वीडियो में हम आपको Far Eastern Federal University के Lecture Hall दिखाने वाले हैं, Classroom दिखाने वाले हैं। तो आप हमारे साथ इस वीडियो में जो है वो बने रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट को मैं एक स्कैम से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, ताकि आप जो स्टूडेंट यहाँ एडमिशन लेने वाले हैं आपके साथ ऐसा कोई स्कैम या फिर फ्रॉड ना हो। ये स्कैम या फ्रॉड है हिडन चार्जेस का। हिडन चार्जेस जैसे कि one time charges, OTC, one time payment, miscellaneous charges, processing charges या additional fee in the first year. आप किसी एजेंसी को अप्रोच करते हो, कॉल करते हो, वो आपको कुछ अपनी एजेंसी की फ़ीस बताते हैं, कंसल्टेंसी की फ़ीस बताते हैं, एक्स वाई जेड अमाउंट कुछ भी बताया, फॉर एग्जांपल 1 लाख बताया, 1.5 लाख बताया या 80,000 बताया। आपको लगता है कि आपसे सिर्फ यही अमाउंट या यही कंसल्टेंसी फ़ीस वो सिर्फ लेने वाले हैं। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप गलत हैं, आप सावधान हो जाएं। वो ये कंसल्टेंसी फ़ीस आपको बताते हैं, इवन इसमें से कुछ आपको डिस्काउंट भी देते हैं ताकि आपको ऐसे लगे कि वो आपसे कंसल्टेंसी फ़ीस बहुत कम ले रहे हैं या डिस्काउंट दे दिया, कम कर दिया। लेकिन आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है वो इन एजेंसीज़ के द्वारा लिए जाने वाले हिडन चार्जेस का ध्यान रखना है। वो 1 लाख एजेंसी की फ़ीस बता के, 1.5 लाख एजेंसी की फ़ीस बता के या 80,000 एजेंसी की फ़ीस बता के वो अपने one time charges, OTC, hidden charges जैसे 1500 यूएस डॉलर से लेकर 2500 यूएस डॉलर तक उसमें ऐड किए रहते हैं, जो कि बहुत सारे नामों से होता है। अलग-अलग एजेंसीज ने, मैंने जैसा आपको बताया, अलग-अलग नाम से इसको मेंशन किया रहेगा। OTC, one time charges, miscellaneous charges, additional fee in first year जैसे चार्ज नामों से। ऐसे कोई भी चार्जेस ना तो इंडिया में लगते हैं ना तो रशिया में लगते हैं। आप जब उनसे एक्सप्लेनेशन मांगते हो कि ये चार्जेस आप क्यों ले रहे हैं ओटीसी, ये किस चीज़ के लिए यहाँ पे ब्रोशर में आपने ओटीसी मेंशन किया है, तो वो आपको कहते हैं कि ये चार्जेस जो हैं वो रशिया में लगते हैं, आपको अभी नहीं देना है, बाद में देना है, जब लगेगा तब देना है। अगर उन्होंने मेंशन किया हुआ है तो डेफिनेटली आपसे ये चार्जेस जो हैं वो आपसे लेने वाले हैं। तो आप इस चीज़ को लेकर सावधान हो जाएं। और Apex Overseas Education पहले भी आपको ईमानदारी के साथ जो तथ्य हैं वो आपके सामने रखते आया है। हम फिर आपको बता रहे हैं कि ऐसे कोई चार्जेस ना तो इंडिया में लगते हैं ना तो रशिया में लगते हैं। ये एजेंसीज का स्मार्ट तरीका होता है आपसे पैसे लेने का। वो अगर आपसे डायरेक्टली कहते कि 4 लाख लेंगे, 3.5 लाख लेंगे, तो आप, आप उनको देते नहीं, तो वो एजेंसी की फ़ीस आपको कम बताई, कुछ भी बताया, उसमें डिस्काउंट दिया और हिडन चार्जेस के नाम से आपसे ऐसे पैसे ले लेंगे। मैं आपको बताना चाहूँगा Apex Overseas Education ऐसे कोई भी hidden charges, one time charges, one time payment, miscellaneous charges जैसे कोई भी चार्जेस अपने किसी भी स्टूडेंट से नहीं लेता है। मेरे लास्ट ईयर जितने भी student Far Eastern Federal University में एडमिशन लेके आए, मैंने अपने किसी भी स्टूडेंट से ऐसे कोई भी हिडन चार्जेस नहीं लिया, ना तो इंडिया में ना तो रशिया में। तो आप सब स्टूडेंट इस बात का ध्यान रखें। अगर आपके कोई डाउट्स हैं, कोई क्यूरी हैं, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए अपने आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ये जो आप देख रहे हैं ये Far Eastern Federal University का Lecture Hall है। मैं इस Lecture Hall को दिखाने से पहले आपको RUSSIA का एकेडमिक सिस्टम पहले एक्सप्लेन करना चाहूँगा। फॉर एग्जाम्पल, आपके वन एकेडमिक ईयर में, अ, सेवन टू एट ग्रुप्स बनते हैं और एक ग्रुप में जो है वो फिफ्टीन टू ट्वेंटी स्टूडेंट्स जो हैं वो एक साथ अपनी स्टडी करते हैं। लेकिन ग्रुप, सारे ग्रुप्स की जो लेक्चर्स होते हैं, उनकी क्लासेस, सारे ग्रुप की जो क्लासेस होती हैं वो तो अलग-अलग होती हैं, जो लेकिन जो उनके लेक्चर्स होते हैं वो एक साथ होते हैं। तो जो लेक्चर्स होते हैं वो मोस्टली मॉर्निंग में होते हैं और यही Lecture Hall है जहाँ पे FEFU के जो लेक्चर्स हैं यूजुअली होते हैं। तो आप ये देख सकते हैं Lecture Hall, पीछे की तरफ प्रोजेक्टर लगा हुआ है और जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे प्रोफेसर आते हैं और बच्चों को जो है वो अपना लेक्चर जो है वो डिलीवर करते हैं। तो ये, अ, देख सकते हैं। इससे पहले यहाँ पे अभी क्लास, अ, लेक्चर था और जो प्रोफेसर थे वो पढ़ा के गए भी हैं कुछ। तो ये हम आपको दिखा रहे हैं Lecture Hall. आप ये पूरा का पूरा जो है वो देख सकते हैं इस वीडियो में। चलिए अब हम आपको दूसरा Lecture Hall दिखाते हैं। ये एक से, अ, सारे Lecture Hall जो है वो एक दूसरे से जो है वो इंटरकनेक्टेड हैं। तो आप हम दूसरे Lecture Hall की तरफ हम चल रहे हैं। ये जो है वो हमारा दूसरा Lecture Hall है, ये एक और Lecture Hall है। तो ये जो है वो दूसरा Lecture Hall है। तो ये Far Eastern Federal University का ये Lecture Hall है जहाँ पे हम इस समय खड़े हैं। आप ये देख सकते हैं। चलिए चलते हैं और आपको दिखाते हैं Far Eastern Federal University के Classrooms. जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो Classrooms होते हैं FEFU के, उन Classrooms में हर ग्रुप की जो स्टडी है वो अलग-अलग होती है ताकि स्टूडेंट पे फोकस कर पाए टीचर। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं FEFU के Classrooms. जैसे ये जो है वो FEFU का एक क्लासरूम है, ये आप देख सकते हैं, ये है क्लासरूम आपका। तो हर ग्रुप की जो क्लासेस हैं वो अलग-अलग लगेंगी। जितने भी ग्रुप होंगे सारे ग्रुप के जो लेक्चर्स होते हैं वो लेक्चर्स तो एक साथ होते हैं, लेकिन जो क्लासेस होती हैं वो अलग-अलग लगती हैं और वो क्लासेस में सिर्फ फिफ्टीन टू ट्वेंटी स्टूडेंट्स ही एक साथ पढ़ते हैं। और यही है उन फिफ्टीन टू ट्वेंटी स्टूडेंट की क्लास जहाँ पे वो अपनी पढ़ाई करते हैं। आप ये देख सकते हैं। Classrooms में भी जो है वो प्रोजेक्टर वगैरह लगे रहते हैं। और यहाँ पे अगर ये स्मार्ट Classrooms हैं, तो ये है FEFU का classroom. पहले हमने आपको दिखाया Lecture hall जहाँ पे सारे ग्रुप्स की क्लासेस एक साथ लगेंगी, और ये है Classroom जहाँ पे 15 टू 20 स्टूडेंट्स ही एक साथ एक क्लास में बैठ के अपनी पढ़ाई जो है वो करते हैं। तो ये हो गया आपका Classroom. चलिए आपको दिखाते हैं जाते हुए जो है, जैसे हम एंटर करते हुए Lecture hall, जैसे हम एक बार और दिखाना चाहेंगे कि Lecture hall एंटर करने पे कैसा दिखता है। तो ये है Lecture hall, जिसको कि अभी हमने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया भी। Lecture hall जो है वो ऐसा दिखता है। यहाँ से हम आपको दिखा रहे हैं कि एंटर करने पे ये कैसा दिखेगा। तो ये Lecture hall है आपका, आप ये देख सकते हैं। जैसा कि आपको पता होगा जनरल मेडिसिन प्रोग्राम जो है वो RUSSIA में 6 ईयर का कोर्स है। तो अलग-अलग ईयर्स की जैसे क्लासेस अगर एक साथ ही लगने वाली हैं, लाइक उनके लेक्चर्स जो हैं वो अगर सेम टाइम पे शेड्यूल हो गए हैं, तो इसलिए बहुत सारे जो Lecture hall हैं वो होते हैं कि ताकि अगर एक टाइम पे भी सबके क्लास अगर शेड्यूल हो तो किसी को कोई प्रॉब्लम जो है वो ना आए। ये फिर एक Classroom आप ये देख सकते हैं। RUSSIA में एक्चुअली जो है वो ग्रुप्स में स्टडी का एक फ़ायदा होता है कि कम स्टूडेंट होते हैं, लाइक 15 स्टूडेंट होंगे या सिर्फ 20 स्टूडेंट अगर एक ग्रुप में होंगे तो डेफिनेटली जो टीचर है वो हर बच्चे पे जो है वो पर्सनली फोकस कर पाता है और उसको क्या प्रॉब्लम है या क्या उसके डाउट्स हैं उसको सॉल्व कर पाता है। तो ये ग्रुप्स वाला जो सिस्टम है वो बहुत सही है क्योंकि ताकि कम बच्चे जो हैं वो एक ग्रुप में पढ़ें। लेक्चर्स आपके भले एक साथ हो रहे हैं, सारे बच्चों के लेक्चर्स एक साथ हो रहे हैं, लेकिन ग्रुप्स में स्टडी होती है 15 टू 20। तो आपको अगर लेक्चर में आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप ग्रुप्स में अपने क्लास में जो है वो पूछ सकते हैं इस चीज़ को, या फिर जब ग्रुप क्लासेस जो हो रही हैं तो उसमें आप टीचर से जो अपने डाउट्स हैं जो हैं वो आप पूछ सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे ये क्लास है तो जब क्लास में जब टीचर आए आपको तो आप टीचर से अपने जो लेक्चर के आपके जो डाउट्स हैं वो आप पूछ सकते हैं, या अगर आप, आपके, आपने कुछ पढ़ा है और आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप उस चीज़ को भी पूछ सकते हैं क्लासेस में।
तो ये हमने आपको दिखाया Far Eastern Federal University के lecture hall, classroom. Far Eastern Federal University top class university है। Far Eastern Federal University project 500 program की भी एक पार्टिसिपेंट है और सबसे ज्यादा स्टूडेंट अगर अपनी MBBS की पढ़ाई या जनरल मेडिसिन की जो पढ़ाई है वो अगर किसी यूनिवर्सिटी में, रशिया में किसी यूनिवर्सिटी में करना चाहते हैं तो वो FEFU ही है। सबसे ज्यादा application Far Eastern Federal University में ही, अ, स्टूडेंट्स के आते हैं। One of the best university in Russia है। नो डाउट आप यहाँ पे एडमिशन लेके अपना जो ड्रीम है डॉक्टर बनने का वो कंप्लीट कर सकते हैं और यहाँ से, अ, एक बहुत ही अच्छा डॉक्टर बन के आप निकल सकते हैं। आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है वो है एडमिशन लेते समय आपको कंसल्टेंसी का ध्यान रखना है, ताकि आप एक ऐसे कंसल्टेंट का चुनाव कर पाएं जो कि आपसे हिडन चार्जेस जैसे कि one time charges, one time payment, miscellaneous charges, additional fee in the first year जैसे चार्जेस ना ले। एजेंसी आपको जैसा मैंने पहले भी बताया 80,000, 1 लाख या फिर 1.5 लाख बताती हैं आपको कंसल्टेंसी फीस। आपको लगता है कि यही अमाउंट आपसे वो लेने वाली हैं, उसमें डिस्काउंट भी देती हैं, लेकिन उनके और चार्जेस होते हैं। एजेंसी की फीस बता के आपसे कम फीस बता के आपसे वो वन टाइम चार्जेस या ऐसे चार्जेस के नाम से आपसे बहुत सारे पैसे ले लेती हैं, जो कि 1500 यूएस डॉलर से 2500 यूएस डॉलर तक होता है। और ऐसे कोई चार्जेस ना तो इंडिया में लगते हैं ना तो रशिया में लगते हैं। Apex Overseas Education आपसे ऐसे कोई भी चार्जेस नहीं लेता, not even a single rupee. आपसे एक रुपए भी ऐसे कोई हिडन चार्जेस नहीं लिए जाएंगे, ना तो इंडिया में लिए जाएंगे ना तो रशिया में लिए जाएंगे। क्यों? क्योंकि ऐसे कोई चार्जेस नहीं होते हैं। साथ में Apex Overseas Education Far Eastern Federal University का एक ऑफिशियल रिकॉग्नाइज्ड पार्टनर भी है। यूनिवर्सिटी की तरफ से हमें पावर ऑफ अटॉर्नी भी मिली हुई है, जिसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं या हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके चेक कर सकते हैं इस चीज को। बाकी अगर आप स्टूडेंट के अगर कोई और डाउट्स हैं, कोई क्यूरी है या आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप पे जो है वो कॉल कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं। Thanks for watching the video. Hope you like the video. Thank you.